मैंने सुना है Einstein एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, 700 बार प्रयोग कर चुके और सफल नहीं हुए थे, लेकिन रोज़ सुबह वापस अपनी लेबोरेटरी में हंसते हुए आकर खड़े हो जाते थे। उसके साथ जो एक युवक काम कर रहा था वो थक मरा है कि ये बूढ़ा पागल है क्या, 700 बार असफल हो चुका है और रोज़ फिर सुबह खड़ा हो जाता है उसी तरह कि फिर नया शुरू करते हैं। वो असल में युवक थक गया था, वो युवक परेशान हो गया था। असल में वो युवक बूढ़ा था, Einstein जवान था। वो युवक उससे कहता है कि अब ये छोड़ ही देना चाहिए कि तुम कितनी दफ़े हार चुके। Einstein कहता है कि हार चुके, तुम पागल हो गए हो, हम हर बार जीत रहे हैं। उसने कहा कहाँ जीत रहे हैं, हर बार प्रयोग असफल हो रहा है। Einstein ने कहा कि 700 दिशाओं में हमने खोज की, वो 700 दिशाओं में सत्य नहीं है। यह हमें पता चल गया है कि हम 700 बार असफल हो गए हैं। सत्य निरंतर स्पष्ट होकर करीब आता जा रहा है। अगर मान लो 715वीं दफे सत्य होगा तो अभी 14 बार हमें और स्पष्ट करना है, 14 रास्ते और निषेध करने पड़ेंगे, फिर वही शेष रह जाएगा, फिर वो बच के भाग नहीं सकता, हम उसको पकड़ ही लेंगे। वो जाएगा कहाँ? हम 700 मार्गों पर खोज चुके कि वो नहीं है। वहाँ इतना तो निश्चिंत हो गए हम, अब इतनी तो हमने सीमा काट के फेंक दी, अब अज्ञात का क्षेत्र बिल्कुल सिकुड़ गया है, बड़ा नहीं रह गया है। हमने इतना हिस्सा काट डाला है और खोजते जाएंगे, खोजते जाएंगे, तोड़ते जाएंगे, तोड़ते जाएंगे, फिर आखिर में वही शेष रह जाएगा और उसे हम पकड़ ही लेंगे। आपने ख्याल किया ये उनके जीवन के संबंध में ये जो उनके देखने का नज़रिया था, इससे आप क्या समझते हैं? हम लोग कोई भी चाहे परीक्षाएं दे रहे हों या कोई काम कर रहे हों या कुछ तैयारी कर रहे हों या किसी क्षेत्र में कोई खोज कर रहे हों, तो दो चार बार करते हैं या कोई भी काम सीख रहे हों तो हम कहते हैं अब ये हमसे हो नहीं रहा है, या कहीं दो चार आठ बार असफल हो जाते हैं या नहीं कर पाते तो हम दुखी हो जाते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि हम उस काम को छोड़ ही देते हैं पूरी तरीके से और कहते हैं हमें करना ही नहीं है। क्यों नहीं करना है? कारण सिर्फ इतना होता है क्योंकि हम उसमें असफल हो रहे हैं। लेकिन कभी ये नहीं सोचते कि हम 3 बार हो गए, 4 बार हो गए, हो सकता है 5वीं बार में हम सफल होने ही वाले थे और आपने वो रास्ता ही बंद कर दिया। हो सकता है आप 5वीं दफ़े उस कुंजी पर, उन, उस कुंजी तक पहुंचने ही वाले थे, उस द्वार पर पहुंचने ही वाले थे और आपने 4 गेट खोल के ही बंद कर दिए, 5वें पर गए ही नहीं, ऐसा सोचकर कि जब 4 में नहीं मिला तो 5 में कहाँ से मिलेगा। वो असल में यही हम सभी लोगों का देखने का नज़रिया हो गया है।
क्या होता है कि हम कई बार बरसों किसी काम को करने में लगा देते हैं, कई बार दो साल लग जाते हैं, तीन साल लग जाते हैं, कोई काम छोटे होते हैं छः महीने आठ महीने, लेकिन जैसे ही जैसे ही हम अपने लक्ष्य के प्रति करीब पहुंचते जाते हैं तो अंदर एक परिवर्तन होने लग जाता है और ऐसा लगता है कि अब इतनी बार कर लिया हमने, वो नहीं हो रहा है तो उसे छोड़ देना चाहिए। लेकिन मैं आपसे कहता हूँ, जब भी ऐसा विचार आए, क्योंकि अक्सर लक्ष्य उसी के करीब होता है जहाँ हमें लगने लगे कि अब बस, अब हमारे बस की नहीं है और ना ही अब इसे हम आगे कर सकते हैं क्योंकि बार बार इसमें असफल हो रहे हैं और अब हम नहीं कर सकते हैं, तो आप उसी क्षण याद करें, बस एक ही पल, एक कदम और आगे बढ़ाने की आवश्यकता है आपको। उस समय निराश नहीं होना है। अब सौ में से सिर्फ दो लोग ही ऐसे होते हैं जो वहाँ पे इतना संयम बनाए रख पाते हैं, अन्यथा बाकी तो छोड़ के मैदान छोड़कर भाग खड़े होते हैं कि सौ बार काम कर लिया है, कुछ हो ही नहीं रहा है, तो अब एक सौ एक भी बार क्या करेंगे, जब सौवीं बार नहीं हुआ तो एक सौ दो बार क्या कर लेंगे, होगा ही नहीं। इस तरह का जो नज़रिया है, हमें इसे बदलने की सख्त आवश्यकता है। तो जब आप इस नज़रिए से देखना शुरू करेंगे, जैसा कि Einstein कहते थे कि हमने सात सौ बार प्रयोग कर चुके, सात सौ बार हम देख चुके हैं कि इन सात सौ जगहों पर वो नहीं है। अब हो सकता है वो सत्य हमारा सात सौ दोवीं बार हो या सात सौ चौदहवीं बार हो या सात सौ पंद्रहवीं बार हो, तो अभी हमें पंद्रह बार और ट्राई करना है उसमें, अभी पंद्रह रास्ते और खोजने की आवश्यकता है। हो सकता है जो सात सौवीं बार ना मिला हो हमें, वो सात सौ पंद्रहवीं बार मिल जाए, क्योंकि वो सात सौ पंद्रहवीं बार पर ही था इसलिए सात सौ बार नहीं मिला। लेकिन यहाँ थोड़ा हमें आशावादी होना पड़ेगा, हमें समझना होगा, और जो भी आप काम कर रहे हैं पहले सुनिश्चित कर लें कि आप वाकई में उसे करना चाहते हैं, क्या सच में आप उसके प्रति इतने कर्मठ हैं या उसे करने के लिए पूर्णतः तैयार हैं कि कुछ भी हो आप उसे करेंगे और हर हाल में करेंगे। अगर इस प्रकार का आपका दृढ़ संकल्प है और इसी प्रकार की आपके सोचने का नज़रिया है और इसी प्रकार की आपकी निष्ठा है अपने काम के प्रति, तो विश्वास मानिए आप हर हाल में उसमें सफल होंगे, फिर चाहे वो कोई भी आपका काम हो। बस निराश नहीं होना है। कुछ कर रहे हैं, थोड़ा प्रयास करते चलिए, धीरे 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 हर बार आप कुछ नया सीखेंगे। असल में हम जब भी असफल होते हैं तो असफल नहीं होते हम, हम कुछ ऐसे रास्तों का, ऐसे रास्तों की विकास देख लेते हैं, वहाँ पे ऐसे रास्तों की खोज कर लेते हैं जिनमें वो चीज़ हो ही नहीं सकती। तो दो तरह के नज़रिए होते हैं, या तो हम ये समझें कि इसमें असफल हुए हैं, या एक तरह से हम ऐसा देख सकते हैं कि हमने ये जान लिया है कि हाँ वो चीज़ नहीं है। अब जो चीज़ नहीं है इसको जानना भी तो एक सफलता ही कहा जा सकता है ना।
और जहाँ आपका सत्य होगा आप धीरे धीरे वहाँ भी पहुँच जाएंगे। तो छोटी छोटी बातें हैं, इनको समझना पड़ता है हमें। अगर इन्हीं में हम थोड़ा निराश हो गए कि बरसों से कोई काम कर रहे हैं और आखिर में जब वो होने ही वाला था तो हमने उसे छोड़ दिया, तो कहाँ से कुछ हो पाएगा। फिर हम कहते हैं हम कुछ भी करते हैं वो सफल नहीं हो पाता है हमारा, वो काम पूरा नहीं हो पाता, मैं परेशान हूँ अपने जीवन में। तो थोड़ा सा बदलाव कीजिए, फिर आप देखें कि आपके जीवन में कैसे कैसे धीरे धीरे परिवर्तन और सब कुछ बदलना शुरू होता है। मैंने इस वीडियो में जो कुछ भी कहा है, हो सकता है गलत कहा हो, तो मेरी बातों को मान नहीं लेना है। जो भी आपको इसमें ठीक लगे आप प्रयोग करके देखें, उन्हें विचार करें अच्छे से, और फिर आपको जो भी सही लगता है उसे अपने जीवन में अपना सकते हैं। फिर मेरी कोई भी जिम्मेवारी नहीं रहेगी, आप खुद स्वयं उसके जिम्मेदार होंगे। धन्यवाद।